नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK job alert में। इस चैनल पे आपको रोजाना गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं आज के ताज़ा अपडेट। दोस्तों, पीजीआई रोहतक में एडमिशन्स ओपन हो चुके हैं फॉर the session of 2021-22 के लिए, ठीक है जी। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको Pandit Bhagwat Dayal Sharma university of health science Rohtak में एडमिशन्स के रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। भी कौन कौन से कोर्स के आपके एडमिशन्स ओपन हुए, क्या आपकी फ़ीस रहेगी, क्या इसकी स्टार्टिंग डेट है, क्या इसकी लास्ट डेट रहेगी, किस तरह से आपका एडमिशन्स रहेगा, क्या इसकी काउंसलिंग डेट रहेगी, ठीक है जी। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना समय वेस्ट के हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, हम उनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे आ चुके हैं, U H S R dot A C dot in, ठीक है जी। इस साइट पे आने के बाद में आप <clears throat> जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे एडमिशन्स पे, ठीक है जी, एडमिशन्स पे क्लिक करते ही आप देख सकते हो नीचे की तरफ जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे हाईलाइट हो रहे हैं और आपके option final prospectus of UG course के रिगार्डिंग, ठीक है जी। 20 अगस्त 2021 का आज का ही लेटेस्ट प्रोस्पेक्ट आया, इससे पहले आया था उसको कुछ अपडेट किया गया है, ठीक है जी। इस तो इसको हम डिटेल से चेक करते चलेंगे। तो इसको मैं आपको डाउनलोड कर लेता हूँ पहले तो प्रोस्पेक्ट को। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हो आपका ऑफिशियल प्रोस्पेक्ट आया हुआ है और ये आपका टोटल सेवेंटी सिक्स या छिहत्तर पेज का ये आपका पीडीएफ फॉर्म में आया हुआ है, ठीक है जी। तो अब बात करते हैं आपके कौन कौन से कोर्स के रिगार्डिंग एडमिशन ओपन हो चुके हैं। तो सबसे पहले आप इधर prospectus for admission through common entrance examination for academic session 2021-22, ठीक है जी। तो आप देख सकते हो पंडित भगवत दयाल शर्मा पीजीएमएस रोहतक में कौन कौन से कोर्स हैं यूजी के रिगार्डिंग। तो सबसे पहले आप देखते हैं BSc nursing in college of nursing, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका कोर्स है post basic BSc nursing in college of nursing. Third आपका BPT course at college of physiotherapy. Next आपका बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका BSc in medical technology operation theatre यानी कि ओटी के लिए, BSc in medical lab technician के लिए है जो एम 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 एल टी है, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका BSc in radiotherapy technology है। नेक्स्ट कोर्स आपका BSc in radiography and imaging technology और नेक्स्ट आपका बीएससी इन परफ्यूजन टेक्नोलॉजी। तो ये आपके कोर्स करवाए जाएंगे इस सेशन में और आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा, इसके बेस मेरिट बेस पे आपका इसमें सिलेक्शन रहेगा, ठीक है जी।
तो ये आप देख सकते हो ऑफिशियल प्रोस्पेक्ट्स आपका आया हुआ है और इस बार आप देख सकते हो आपके वो जो वी सी है वो चेंज हो चुके हैं। अब आपके डॉक्टर जी अनुपमा आई ए एस, ठीक है जी। और एडमिशन्स के रिगार्डिंग कोई क्यूरी है तो ये कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, ईमेल आईडी दे रखी है, आप इन पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया कौन कौन से कोर्सेज में करवाए जाएंगे, ठीक है, उसकी पूरी डिटेल इसमें दी हुई है। और ये अदर कॉलेजेस भी हैं बीएससी नर्सिंग के रिगार्डिंग, ठीक है जी। और कुछ प्राइवेट है, कुछ स्टेट के गवर्नमेंट है, तो ये सभी की लिस्ट दी हुई है। ये आपके लिस्ट प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स की दी है भी जो बीएससी नर्सिंग और अदर कोर्स करवाते हैं, ठीक है, नर्सिंग से रिलेटेड। तो आप इसको डिटेल से चेक कर लीजिएगा। अब बात करते हैं आपके फॉर्म के। तो जो आपका admission schedule for academic session 2021-22 के लिए वो आपका स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले आप देखते हैं आपके फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो चुके हैं 20 अगस्त 2021 से, और ये आपके लास्ट डेट रहेगी आपकी 9 सितंबर 2021 तक, ठीक है। यानी कि आपको 20 एक दिन का समय दिया गया फॉर्म को ऑनलाइन फिल करने का। अब चलते हैं एडिटिंग। अगर आपके फॉर्म में कोई गलती हो जाती है, मिस्टेक हो जाती है, उसको आप एडिट करवा सकते हैं 10 सितंबर 2021 तक, ठीक है। Last date of submission of online application आपको पता ही है 9 सितंबर 2021 है। रजिस्ट्रेशन कम काउंसलिंग फ़ीस आपकी चौबीस सौ रुपये रहेगी फॉर जनरल कैटेगरी के लिए, और छः सौ रुपये रहेगी S C, B C, E W S और physical handicap category of Haryana, ठीक है जी। यानी कि अगर आप यूजी में एडमिशन्स के रिगार्डिंग प्रोस्पेक्ट या रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आपको चौबीस सौ रुपये है जनरल कैटेगरी के लिए, और अदर रिजर्व कैटेगरी के लिए छः सौ रुपये फीस रखी गई है। यहाँ पे आपका इंट्रेंस टेस्ट यानी कॉमन इंट्रेंस टेस्ट की डेट और टाइम दे दिया गया है। 19 सितंबर 2021 को संडे को सुबह 11 बजे आपका इंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है जी। आप कभी कैंडिडेट एडमिट कार्ड कब डाउनलोड कर सकते हैं, तो 14 सितंबर को एडमिट कार्ड आपके डाउनलोड हो जाएंगे। और जो आपके मेरिट लिस्ट डिस्प्ले हो रही है विद इन अड़तालीस डे यानी कि दो दिन में आपकी मेरिट लिस्ट भी लग जाएगी, ठीक है जी। और जो डेट ऑफ काउंसलिंग का शेड्यूल आपको वेबसाइट पे अलग से मेंशन कर दिया जाएगा, डिस्प्ले कर दिया जाएगा। और जो आपकी काउंसलिंग रहेगी वो रहेगी आपकी committee room director office Pandit Bhagwat Dayal Sharma P G I M S Rohtak में, ठीक है जी। तो ये आपकी मेन मेन इंपॉर्टेंट अपडेट्स थी एडमिशन्स के रिगार्डिंग। तो अब इसमें और डिटेल्स हम चेक करते चलेंगे, ठीक है जी। प्रोस्पेक्ट का मैंने बता दिया और फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, जहां से आप फॉर्म को डायरेक्ट आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है जी। अब ये आपकी कुछ एजुकेशन क्वालिफिकेशंस मांगी गई हैं।
जिन कैंडिडेट को बीएससी नर्सिंग से करनी है, ठीक है जी, ये केवल फीमेल्स के लिए इसमें, तो इसमें आपको प्लस टू में साइंस होनी चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और होनी चाहिए, ठीक है। तो और अदर डिटेल आप इसमें चेक कर लीजिएगा, जो कि आपका ये कोई तीन साल का कोर्स है, कोई दो साल का कोर्स है, एज लिमिट आपकी मिनिमम इसमें इक्कीस साल मांगी गई है, ठीक है जी। और अदर आप इसमें फॉर्म को अप्लाई करने से पहले फॉर्म डिटेल चेक कर लीजिएगा। अब बात करते हैं जो आपका इंट्रेंस टेस्ट रहेगा, ठीक है जी। आपको पता है आपका इसमें सिलेक्शन एडमिशन मेरिट बेस पे होगा, जिसमें आपका कॉमन इंटर टेस्ट होगा, जो आपका इसमें है मीडियम रहेगा, आपका इंग्लिश रहेगा, ठीक है, जिसमें मेंशन कर रखा है। और जो आपका पेपर रहेगा तीन घंटे का रहेगा, ठीक है जी। और सारे क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बता, बता रखे एक सौ अस्सी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें आपके subject physics, chemistry and biology या फिर आपको botany and zoology oblique mathematics prefer equally distribution, ठीक है जी। इक्वल इक्वल मार्क्स से आपके इसमें क्वेश्चन होंगे और टोटल आपका एक सौ अस्सी मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। ये आपको हाईलाइट कर रखा है, there will be no negative marking, यानी कि आपको एक सौ अस्सी क्वेश्चन कंप्लीट कर सकते हो, इसमें आपके कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है जी। और ये बुकलेट के बारे में बता रखा है, इसमें आपको ए बी सी और डी चार सेक्शन में आपके पेपर कोड रहेगा और अदर डिटेल्स में आप चेक कर सकते हैं, ठीक है जी। ये आपको पैटर्न बता रखा है किस तरह से आपको फील करना है, ठीक है जी। ये पूरा इनके गोल दायरे को बिल्कुल ब्लैक करना है। ये रिजर्वेशन का दे रखा है डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। शेड्यूल कास्ट के दस परसेंट है, एस सी डिप्राइड के लिए दस है, बी सी ए के लिए सोलह परसेंट है, बी सी बी के लिए इलेवन परसेंट है। तो यह रिजर्व कैटेगरी के वाइज सीट की डिटेल दे रखी है। अब बात करते हैं आपकी सीट्स के दे रखे डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, जिसमें कंप्लीट डिटेल दी हुई है, तो आप इसको डिटेल से थोड़ा चेक कर लीजिएगा। थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। जिन कैंडिडेट को कॉलेज में एडमिशन लेना है, जैसे कि मेरिट बेस पे होगा, तो कॉलेज ऑफ नर्सिंग यानी P G M S Rohtak में फीमेल कैंडिडेट यानी कि महिलाओं के लिए केवल बी एस सी नर्सिंग की टोटल आपकी एट्टी टू पोस्ट है, ठीक है जी। मैं दीनदयाल कॉलेज ऑफ नर्सिंग करनाल में आपकी है फोर्टी फोर पोस्ट है। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ सफ़ीदों में है वो आपकी छियासठ पोस्ट है बी एस सी नर्सिंग की, ठीक है जी। और यह आपके अदर कॉलेज है, college of physiotherapy P G M S Rohtak में आपके तैंतीस पोस्ट है। और वहीं सीट्स है मतलब college of physiotherapy D D U Karnal में आपके थर्टी थ्री सीट्स हैं।
और ये आपकी अलग अलग सीट्स हैं, इसमें आप डिटेल से चेक कर लीजिएगा, ठीक है जी। इसके अंदर आपकी प्राइवेट की और कंप्लीट डिटेल दी गई है, कितनी कितनी सीट्स हैं इसके अंदर, कॉलेजों के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। आपके टोटल 76 पेज के पीडीएफ फाइल आई है। तो फॉर्म को अप्लाई करने से पहले आप इसको डिटेल से चेक कर लीजिएगा भी जिस कॉलेज में या जिस इंस्टीट्यूट में मेरे को एडमिशन लेना है उसमें कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी, कितनी सीट्स हैं और क्या आपकी योग्यता मांगी गई है। ये आपको बता ही दिया गया है। ये आपको प्रोस्पेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पे भी है, जहाँ से आप इसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकेंगे, ठीक है जी। एडमिशन्स के रिगार्डिंग क्यूरी है तो मोबाइल नंबर और लैंडलाइन नंबर फ़ोन दोनों दे रखा है, आप इन पे फ़ोन भी कर सकते हैं। ये अब बात करते हैं इसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा, ठीक है जी। ये आप देख सकते हो syllabus for post basic BSc nursing के रिगार्डिंग। तो इसमें आपका प्लस वन और प्लस टू के जो आपने कोर्स किया हुआ है, ठीक है जी, उसके रिगार्डिंग, यानी बीएससी वो प्लस टू में साइंस थी, केमिस्ट्री, बायो, फिजिक्स, तो उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपका सिलेबस दे रखा है, तो इसको आप तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है आपका इंट्रेंस टेस्ट बेस पे, मेरिट बेस में आएंगे तभी आपका इसमें सिलेक्शन होगा, एडमिशन होगा, ठीक है जी। इसमें आपको पता है बड़ा टफ कंपटीशन होता है। अब बात करते हैं आपकी फ़ीस के रिगार्डिंग, ठीक है जी। यहाँ पे आपके पर एनुअल फ़ीस दे रखी है, तो इसमें आप दे सकते हैं ये आपकी बीएससी नर्सिंग के लिए फ़ीस दे रखी है 16,250 है। वहीं पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के लिए आपकी 19,750 है। ये आपके गवर्नमेंट, ठीक है जी, ये आपके गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में है, और प्राइवेट का आपको पता है ज़्यादा फीस होगी, तो हिसाब से आप इसमें देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अंदर फीस का पूरा स्ट्रक्चर बताया हुआ है डिटेल से, तो इसको आप चेक कर लीजिएगा। ये आपके कोर्स का ड्यूरेशन दे रखा है, कितने कितने साल का कोर्स है आपका, ठीक है जी। जैसे कि आपका बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी है तो आपका साढ़े चार साल का आपका ये बता रखा है कोर्स, और सिक्स मंथ का आपका इंटर्नशिप बता रखी है। बीएससी नर्सिंग की दो साल का है, सॉरी चार साल का है, और पोस्ट बेसिक आपका दो साल का है। वहीं आपको अदर अदर कोर्स के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है, आप इसको चेक कर लीजिएगा, ठीक है जी। और डिटेल से बताऊँ तो दोस्तों वीडियो लंबी हो जाएगी, तो इस तरह से आप ये देख सकते हो, इसके अंदर आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आई हुई है।
ठीक है, तो इस तरह से आप ये देख सकते हो आपके टोटल 76 पेज की ये पीडीएफ फाइल आई हुई है, प्रोस्पेक्ट आया हुआ है। तो फॉर्म को अप्लाई करने से पहले आप इसको डिटेल से चेक कर लीजिएगा। ठीक है जी। और फॉर्म को अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, जहां से आप फॉर्म को डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें जिन्हें बीएससी नर्सिंग करनी या अदर यूजी कोर्स है पीजीआई रोहतक में। ठीक है जी। अगर आपको एडमिशन के रिगार्डिंग क्यूरी है, कुछ पूछना है तो पूछना चाहते हो तो इसमें टेलीफोन नंबर दिया हुआ है, ईमेल एड्रेस भी दिया हुआ है, नहीं तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, इसका रिप्लाई मैं आपको ज़रूर दूंगा। और आप मेरे को सोशल साइट्स पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, जहाँ पे आप मेरे को मैसेज करेंगे इसका रिप्लाई भी मैं आपको ज़रूर करूँगा। ठीक है जी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।